कोरोना संकट के बीच पेट्रोल डीजल की कीमतों में बढ़ोतरी जारी है। तेल कंपनियों ने लगातार दसवें दिन पेट्रोल डीजल के दामों में वृद्धि की है, जिसके बाद दिल्ली में सैंतालीस पैसे की बढ़ोतरी के साथ पेट्रोल की कीमत अब छिहत्तर रुपए तिहत्तर पैसे प्रति लीटर हो गई है। वहीं डीजल में सत्तावन पैसे की बढ़ोतरी की गई है और ऐसे में राजधानी में डीजल की कीमत बढ़कर पचहत्तर रुपए उन्नीस पैसे प्रति लीटर हो गई है। वहीं Jaipur में पेट्रोल के दामों में प्रति लीटर पचास पैसे की वृद्धि हुई है और ऐसे में पेट्रोल तिरासी रुपए तिरसठ पैसे प्रति लीटर पहुंच गया है। आपको ये भी बता दें कि तेल कंपनियां जून दो हज़ार सत्रह के बाद से रोजाना के आधार पर कीमतों की समीक्षा कर रही हैं। इससे पहले करीब बारह हफ्तों तक कंपनियों ने पेट्रोल डीजल के मूल्य में किसी तरह का बदलाव नहीं किया था। वहीं सात जून से दाम में लागत के हिसाब से फेरबदल शुरू किया गया और उसके बाद से ये लगातार दसवां दिन है जब ईंधन के दाम बढ़े हैं। लगातार जो बढ़ोतरी है पेट्रोल डीजल के दामों में वो देखी जा रही है। Jaipur में तिरासी रुपए तिरसठ पैसे प्रति लीटर पेट्रोल हो गया है। पेट्रोल डीजल के भाव में भारी उबाल देखा जा रहा है। लगातार दसवें दिन ये दरें जो हैं वो तेजी से बढ़ती जा रही हैं। अधिक अपडेट के लिए हमारे संवाददाता बीके शर्मा फिलहाल फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। बीके, किस प्रकार से लोगों का क्या रुझान सामने आ रहा है, क्योंकि लगातार जो पेट्रोल डीजल के दामों में वृद्धि है वो हो रही है, कच्चा तेल है वो सस्ता है, लेकिन पेट्रोल डीजल के दाम लगातार बढ़ते जा रहे हैं, क्या अपडेट?
मनीषा, ये एक दूसरी जो महामारी है, जिस तरह से कोरोना ने पूरी दुनिया को बेहाल कर रखा है, इसी तरह से हमारे देश में पेट्रोल और डीजल की जो कीमतें बढ़ रही हैं, इससे आम आदमी के ऊपर ये दोहरी मार है।
जी बिल्कुल बिल्कुल,
क्योंकि पेट्रोल और डीजल में से खासतौर से जब डीजल की प्राइसेस बढ़ती हैं तो इससे जो माल भाड़ा ढुलाई इस सारी इसकी कीमतें बढ़ जाती हैं और इससे आम उपभोक्ता की जो जरूरत की चीजें हैं, वस्तुएं हैं, वो सब उनकी कीमतें बढ़ जाती हैं।
जी बिल्कुल।
इसके साथ ही पेट्रोल जो रोजमर्रा के काम में आता है आवागमन के लिए, क्योंकि सार्वजनिक जो वाहन है उस तरह से जो सरकार की ओर से रोडवेज और दूसरी सिटी बस जैसी सेवाएं नहीं है, तो ज्यादातर लोग अपने निजी वाहनों से आ जा रहे हैं, तो इससे उनको पेट्रोल का खर्च भी ज्यादा करना पड़ता है।
जी बिल्कुल
तो ऐसे में जब लोगों का रोजगार छिन रहा है, नौकरियां जा रही हैं, उद्योग व्यापार नहीं है, काम धंधे नहीं है, आय के साधन सीमित होते जा रहे हैं, ऐसे में पेट्रोल और डीजल की कीमतें लगातार बढ़ने से आम उपभोक्ताओं के ऊपर ये एक भारी मार है।
जी
और खास तौर से ऐसे में जब सरकारी कंपनियां हैं हमारे देश में, पेट्रोलियम जो कंपनियां हैं वो सरकार के अधीन ही काम करती हैं।
बिल्कुल
इनको एक ऑटोनॉमस जरूर अधिकार दे रखे हैं, लेकिन फिर भी ये सरकारी कंपनियां हैं। इसमें सरकार को इस बात पर ध्यान देना होगा कि ऐसे कोरोना की महामारी से जूझते हुए आम लोगों को इस समय राहत की जरूरत है, न कि इस तरह का भार बढ़ा के उसकी परेशानियां बढ़ाने की।
जी बिल्कुल
तो ये बड़ी विडंबना है कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में जिस तरह से क्रूड ऑयल के दाम कम हो रहे हैं, घट रहे हैं, आज भी देखें तो जो ब्रेंट क्रूड है उसकी कीमत उनतालीस डॉलर प्रति बैरल है और अगर डब्ल्यू टी I crude की बात करें तो वो सैंतीस डॉलर प्रति बैरल के आसपास है।
जी
यानी अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमतें घट रही हैं, लेकिन हमारे देश में डीजल और पेट्रोल की कीमतें बढ़ रही है।
जी
तो ये एक बहुत चिंता का विषय है, इस पर सरकार को ध्यान देना चाहिए और इससे ताकि आम उपभोक्ता को राहत मिल सके।
जी
मनीषा।
बिल्कुल। बीके शर्मा, तमाम जानकारी के लिए आपका बहुत शुक्रिया। तो ये थे हमारे संवाददाता बीके शर्मा, तमाम अपडेट उन्होंने दी किस प्रकार से जो कच्चा तेल है उसकी कीमतें घटती जा रही हैं, उसकी जो रेंज है वो कम होती जा रही है और पेट्रोल डीजल के दामों में लगातार बढ़ोतरी दर्ज हो रही है।